हेलो भाइयों, स्वागत है आपका न्यू वीडियो में SSC GD के लिए। ये वीडियो बिहार के नक्सल जिला के लिए है, लड़का और लड़कियों के लिए, कि पिछला सीट का कट ऑफ कितना गया था पिछला बार का 2022 वाला, और कितना सीट था, इस बार कट ऑफ क्या जा सकता है, कट ऑफ बढ़ेगा घटेगा क्या होगा, इस वीडियो में हम बात करेंगे। हमने इससे पहले जनरल जिला का वीडियो बना दिया है और आगे वीडियो बॉर्डर जिला का आएगा। ये वीडियो नक्सल जिला के लिए है, तो नक्सल जिला के बच्चे इस वीडियो को देखें, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत कुछ आपको जानकारी इस वीडियो में दिया जाएगा, ठीक है। फिलहाल हम लोग देख लेते हैं पिछले साल कितना सीट था और कितना कट ऑफ गया था, ठीक है। नक्सल जिला का वीडियो है, मैं यूआर का बात करता हूँ भी लड़के के बारे में। देखिए यूआर लड़का के बारे में अगर बात देखा जाए तो 720 सीटें थी 2022 में, ठीक है। और इस बार जो आपकी सीटें हैं तीन सौ सड़सठ सीट है। आप देख सकते हैं सीट में डिफरेंस कितना है। 2022 में 720 सीट थी, इस बार तीन सौ सड़सठ सीट है। कट ऑफ की बात करें आपका तो एक सौ दो पॉइंट इकतीस गया था फिजिकल के लिए कट ऑफ, एक सौ बारह पॉइंट पैंतालीस गया था आपका मेडिकल के लिए कट ऑफ, और एक सौ उन्नीस पॉइंट तिरपन आपका फाइनल मेरिट गया था बीएसएफ के लिए, ठीक है। और अगर लड़कियों की हम बात करें तो आपका 86 यानी छियासी सीटें थी, इस बार आपका मात्र छियालीस सीट है, ठीक है। आधे लगभग सीट आपके हो चुके हैं इस बार पिछले बार से, ठीक है। फिजिकल कटऑफ की बात करें चौरानवे पॉइंट चौरासी गया था, मेडिकल कटऑफ की बात करें सौ पॉइंट सतहत्तर गया था, और फाइनल मेरिट गया था बीएसएफ का एक सौ आठ पॉइंट तिरसठ, ठीक है। अब आगे हम लोग देख लेते हैं, तो हम ओबीसी का बात कर लेते हैं। ओबीसी का हम बात करें 2022 में आपका 422 सीट था, इस बार आपका 2024 में मात्र 214 ही सीट है। फिजिकल कटऑफ की बात करें 2022 वालों की तो संतानवे पॉइंट अंठानवे गया था, ठीक है। एक सौ आठ पॉइंट उनसठ मेडिकल का कटऑफ था, और फाइनल सीआरपीएफ पोस्ट का सबसे लो कटऑफ गया था एक सौ सोलह पॉइंट तिरपन, जो आपको सीआरपीएफ पोस्ट मिली थी, ठीक है। हम मिनिमम लेके चल रहे हैं, ठीक है। वही लड़कियों की हम बात करें तो पचास सीटें थी, इस बार आपकी सत्ताईस सीटें हैं। फिजिकल की कट ऑफ नब्बे पॉइंट पंद्रह गया था और मेडिकल कट ऑफ छियानवे पॉइंट पचपन गया था, और फाइनल कट ऑफ गया था आपका एक सौ पाँच पॉइंट इकसठ, जो कि बीएसएफ का था, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं। इसी तरह से हम ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 2022 में एक सौ पचपन सीट थी, अभी आपका इस बार उनासी सीट है, ठीक है। फिजिकल की कट ऑफ लड़कों का चौरानवे पॉइंट जीरो एक गया था, और वो मेडिकल का कट ऑफ एक सौ छः पॉइंट इकतालीस गया था, और फाइनल मेरिट सीआरपीएफ का गया था एक सौ चौदह पॉइंट सतहत्तर। बीएसएफ का भी लगभग इतना ही था, एक सौ चौदह पॉइंट छियानवे था, लगभग यही डिफरेंस, थोड़ा बहुत डिफरेंस में रहता है, ठीक है। तो सीआरपीएफ का सबसे मिनिमम एक सौ चौदह पॉइंट सतहत्तर गया था, ठीक है। लड़कियों की बात करें तो अठारह सीट थी 2022 में, इस बार आपकी मात्र आठ सीट है। आपकी फिजिकल कट ऑफ सतासी पॉइंट संतावन गया था, मेडिकल की कट ऑफ तिरानवे पॉइंट अड़तालीस गया था, यह 2022 की बात हो रही है, और एक सौ दो पॉइंट बीस आपकी फाइनल मेरिट हुई थी बीएसएफ के लिए, ठीक है।
वीडियो में बने रहिएगा, आपको आगे फाइनल कट ऑफ के बारे में जानकारी भी दिया जाएगा, ठीक है। अभी एससी की हम बात कर ले, 2022 में आपकी अढ़ाई सौ सीट थी लड़कों की, अभी एक सौ सत्ताईस सीट है, ठीक है। फिजिकल की कट ऑफ आपकी बहत्तर पॉइंट इक्कीस गई थी पिछली बार, मेडिकल की कट ऑफ इक्यासी पॉइंट जीरो एक गया था और फाइनल सी आर पी एफ इक्यानवे पॉइंट छब्बीस पे आपका पोस्ट मिल गया था, ठीक है। इसी तरह लड़कियों की बात करें तो उनतीस सीट थी आपकी दो हज़ार बाईस में, इस बार आपकी मात्र पंद्रह सीट है। तिरसठ पॉइंट तिरानवे कट ऑफ गई थी फिजिकल की, चौंसठ पॉइंट जीरो छः कट ऑफ गई थी आपकी मेडिकल की और बहत्तर पॉइंट छब्बीस कट ऑफ गया था आपका फाइनल मेरिट का। इस तरह हम एसटी की बात कर ले, लड़कों में चौदह सीट थी दो हज़ार बाईस में, इस बार मात्र आपकी आठ ही सीट है। इस बार फिजिकल में तिरानवे पॉइंट पंद्रह कट ऑफ गया था, एक सौ आठ पॉइंट टू सेवन आपका कट ऑफ गया था मेडिकल में और सीआरपीएफ के लिए एक सौ तेरह पॉइंट पचास पे आपकी फाइनल मेरिट बन गई थी। इसी तरह लड़कियों की देखें तो दो सीट थी आपकी पिछले बार, अभी आपकी मात्र एक ही सीट है। एक सीट होने से घबराइएगा नहीं, आपको जनरल से फाइट करना पड़ेगा, ठीक है। एक सीट मिलेगी, जो एज रिलैक्सेशन या जो होंगे उनको एक सीट ये मिलेगी, बाकी लोग जनरल से फाइट करेंगे। आपकी कट ऑफ देखें लड़कियों की तो इक्यानवे पॉइंट साठ आपकी कट ऑफ फिजिकल की गई थी, एक सौ पाँच पॉइंट छियासठ मेडिकल की गई थी और एक सौ सात पॉइंट तीस पे आपकी फाइनल मेरिट बन गई थी, ठीक है। अभी हम लोग कट ऑफ के बारे में देख लेते हैं। देखिए पिछला बार का सिचुएशन मैंने आपको बता दिया कितना सीट है और कितना कट ऑफ गया था फिजिकल, मेडिकल और फाइनल मेरिट के लिए, और इस बार का मैंने आपको सीट भी बता दिया। अब कट ऑफ कितना जाएगा आप भी थोड़ा सोचिएगा, मैं आपको पॉइंट बताता हूँ। जैसे आपको पता होगा पिछला बार से इस बार सीट आधे हैं, आपने अभी देखा पिछला बार से सीट आपके आधे हैं इस बार। निगेटिव की बात करें तो पिछले बार एक बटा चार निगेटिव थी, इस बार निगेटिव भी एक बटा आठ है। क्वेश्चन लेवल की बात करें तो लगभग सेम ही था, कुछ शिफ्ट थोड़ा आसान पूछा गया था इस बार, मतलब अगर उस तरह से देखें तो इस बार आपका शिफ्ट स्लो पूछा गया था। पिछला बार कुछ शिफ्ट आपका हार्ड था, इस बार कुछ शिफ्ट आपका स्लो पूछा गया, मतलब आसान क्वेश्चन आए हुए हैं पिछले बार से। फॉर्म की बात करें तो चौवन लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ अड़तीस फॉर्म दो हज़ार बाईस में भरे गए थे। दो हज़ार चौबीस में भी कोई कम नहीं है, लगभग सेम ही है, सैंतालीस लाख पैंतालीस हज़ार पाँच सौ एक फॉर्म भरे गए हैं। बड़ी बात हमारे लिए क्या है कि उम्र में छूट पिछले बार तीन साल का मिला था, इस बार कोई उम्र में छूट नहीं है, ठीक है। तो उम्र में छूट नहीं है तो ऑफकोर्स है कि थोड़ा कट ऑफ पे असर पड़ता है। जैसे कि अपने पाँच पॉइंट मैंने बताया, चार पॉइंट आपको ये बता रहा होगा कि कट ऑफ हाई जाने वाला है, ठीक है। और एक पॉइंट ये जो है जो बताता है कट ऑफ हाँ नॉर्मली सेम लगभग रहेगा। तो मेरे कहने का मतलब है ये बात से आपको इतना तो आइडिया लग गया होगा कि आपका कट ऑफ तो हाई ही रहने वाला है। क्यों हाई रहने वाला है? आधी सीट है, निगेटिव भी कम हो गई है, क्वेश्चन लेवल भी लगभग स्लो ही था और फॉर्म जितना पिछला बार था इस बार भी इतना ही है। तो एक प्लस पॉइंट यही है ना कि उम्र में छूट इस बार नहीं मिला है, पिछले बार तीन साल का छूट मिला गया था। लेकिन लड़के पढ़ने वाले ये भी है कि बहुत सारे लोगों का सिलेक्शन हो चुका है, वो भी बहुत कट ऑफ पे मतलब मायने रखता है उसका भी बहुत ज़्यादा, ठीक है।
फाइनली हम लोग फाइनल कट ऑफ की बात करें तो देखिए अभी आज मैं वीडियो बना रहा हूँ, अभी आपका आंसर की नहीं आया है। आंसर की आएगा, नॉर्मलाइज मार्क्स आएगा, उसके बाद ही आपको परफेक्ट कट ऑफ के बारे में पता चलता है। फिलहाल एक अंदाज़ा ही लगाया जा सकता है, ताकि अंदाज़ा लग जाए तो हम दूसरे एग्जाम की तैयारी में लग जाए या हम फिजिकल में लग जाए, ठीक है। तो आप इतना मान के चलिए कि मैंने जो भी कट ऑफ आपको बताया, अगर पिछला साल के कट ऑफ से ऊपर ही कट ऑफ इस पर जाने वाला है, उससे कम तो नहीं जाएगा, इतना तो आप भी सोच पा रहे होंगे, ठीक है। तो अगर आपका नंबर पिछला कट ऑफ से ज़्यादा है तो ऑफकोर्स आप सेफ जोन में हैं, आप तैयारी करिए आगे फिजिकल का या मेडिकल का जो भी हो। वैसे तो देखिए जब तक नौकरी नहीं लगती है तब तक आपकी यही जिम्मेवारी होनी चाहिए कि पढ़ाई करते रहें, ठीक है, तब तक नहीं छोड़नी है। जब तक ज्वाइनिंग लेटर हाथ में आपके नहीं मिल जाए तब तक तो पढ़ाई नहीं छोड़नी है। किसी एक बहाली पे आप डिपेंड नहीं रह सकते हैं, आप निर्भर उस पर नहीं रह सकते हैं, तो आप आगे भी तैयारी करते रहिए। लेकिन एक होता है कि हाँ भाई क्या इसमें मेरा कुछ हो सकता है कि नहीं हो सकता है। तो अगर आपका मैंने जो कट ऑफ बताया इस कट ऑफ से आपका मार्क्स ज़्यादा है तो आप उम्मीद रख सकते हैं, और इससे भी कम बन रहे हैं तो, तो हम मैं तो बोलूँगा कि आप दूसरे तैयारी में लग जाइए। आपके पास बहुत Bihar SSC, Bihar police, UP police, बहुत सारे वैकेंसी आपको आगे दिख रहे हैं, ठीक है। बाकी जितने कट ऑफ ये है उससे पाँच नंबर प्लस ही आप मान के चलिए, लेकिन फिलहाल अभी आंसर की आ जाने दीजिए। आंसर की आने के बाद ही कोई भी एक्यूरेट कट ऑफ बता सकता है। मैं उस टाइम क्या करूँगा ना, मैं उस टाइम आपका गूगल फॉर्म भरवा लूँगा, आपको पता चल जाएगा कि आपके ज़िला में कितने लोग हैं जो आपसे ज़्यादा नंबर या कम नंबर लेके आ रहे हैं, ठीक है। तो फिलहाल वीडियो में आपको आपको लगभग आइडिया लग चुका होगा कट ऑफ क्या जाने वाला है, क्या रहने वाला है लड़का और लड़कियों के लिए। बाकी जो भी आपके डाउट होंगे आप, आप कमेंट करिए, हम आपके वीडियो में आपको कमेंट में रिप्लाई करेंगे। बाकी समय आने दीजिए, समय आएगा आपके, आपके लिए बहुत सारा चीज़ होगा। हाँ देखिए Teligram Group है, आप उसमें ज़रूर जुड़िएगा, आपको बहुत सारा हेल्प होगा, ठीक है। ये Teligram Group है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, ऐसे ये सर्च करिएगा तो आप आ जाएंगे इसमें, लेकिन आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा। इसमें 1560 लड़के हैं, इसमें से समझिए कि 600-700 जॉब में ही है, बाकी लड़के वो ट्रेनिंग में हैं, और बाकी वो जो भी बिहार के लड़के हैं, सिर्फ बिहार के लड़के ही जुड़िएगा इसमें, क्योंकि बिहार के लिए ही ग्रुप है, सारा इन्फॉर्मेशन इसमें दिया जाता है, ठीक है। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।